Corona संक्रमण से बचाव के लिए पहले चरण के टीकाकरण को लेकर कोल्ड चेन तैयार हो गया है। स्वास्थ्य विभाग पहले चरण में केंद्र से मिलने वाले CORONA VACCINE को COLD STORAGE में एकत्र करने और उसे जिलों तक पहुंचाने को लेकर तैयार है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार पहले चरण के CORONA VACCINE के टीकाकरण को लेकर विभाग में उपलब्ध संसाधन पर्याप्त हैं। बताया जा रहा है कि राज्य स्वास्थ्य समिति के तहत पटना स्थित NALANDA मेडिकल कॉलेज अस्पताल परिसर में तीन मंजिले भवन को COLD STORAGE की व्यवस्था है, जहां पहले से ही विभिन्न टीकाकरण अभियानों के तहत अलग अलग रोगों के वैक्सीन रखे जाते रहे हैं। इस COLD STORAGE की क्षमता 6 लाख वैक्सीन को एक बार में रखने की है। मुख्य COLD STORAGE स्थल से जिलों को उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें कि पहले चरण में करीब 5 लाख हेल्थ वर्कर को CORONA का टीका दिया जाएगा। इसमें राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर, NURSING STAFF, कंपाउंडर सहित अन्य स्वास्थ्य कर्मी और निजी अस्पतालों के डॉक्टर एवं कर्मी इनमें शामिल हैं। इसके लिए मुख्य COLD STORAGE स्थल से जिलों को CORONA VACCINE उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए विभिन्न जिलों में स्वास्थ्य विभाग के 10 आइस लिंक रेफ्रिजरेटर आईएलआर उपलब्ध हैं, जिनके माध्यम से आसपास के जिलों को CORONA VACCINE की आपूर्ति की जाएगी। हालांकि अब केंद्र सरकार द्वारा BIHAR को CORONA के वैक्सीन और उसके वितरण के दिशा निर्देश उपलब्ध कराए जाने का इंतजार स्वास्थ्य विभाग कर रहा है। सूत्रों ने बताया कि केंद्र की ओर से जारी होने वाला दिशा निर्देशों के तहत ही उसके वितरण की व्यवस्था की जाएगी।